नमस्कार, मेरा नाम doctor Meenakshi Verma, paediatrician Sparsh clinic Panchkula. आज मैं कुछ डाउट्स आपके क्लियर करना चाहती हूँ fever को लेकर। जैसे अगर fever है तो बच्चे को हमें क्या देना चाहिए, कितना देना चाहिए, fever की मेडिसिन देने के बाद कितना टाइम लगता है fever को उतरने में, तो हमें कितने फ्रिक्वेंटली बच्चे का टेम्परेचर चेक करना चाहिए, बच्चे का टेम्परेचर कैसे चेक करना है, fever हो तो बच्चे को हमें क्या खिलाना पिलाना चाहिए, क्या हम उसे एंटीबायोटिक भी दे सकते हैं, उसे हमें कपड़े कितने पहनाने चाहिए, कम या ज़्यादा। तो ऐसे ही कुछ सवालों के जवाब मैं आज देने वाली हूँ। सबसे पहले तो मैं ये बता देना चाहती हूँ कि fever किसी बीमारी का लक्षण ज़रूर है, बट ये स्ट्रॉन्ग इम्यूनिटी को डिनोट करता है। fever होने का मतलब है कि हमारी बॉडी कीटाणुओं से फाइट कर रही है, इसीलिए अगर आपके बच्चे को fever हो तो घबराइए नहीं। सबसे पहले तो कैसे पता चले कि बच्चे को fever है? जाहिर सी बात है, जब बच्चे को fever होता है तो वो थोड़ा सुस्त होता है, निढाल होता है, लिथार्जिक होता है, जिसका कि हमें डाउट हो जाता है कि उसे fever हो सकता है। जब हम बच्चे को टच करते हैं, पर टच कैसे करना है? हथेली के पिछले हिस्से से, उसकी गर्दन पर, यहाँ यहाँ या उसके टमी पर या उसके चेस्ट पर जब हम टच करते हैं तो हमें थोड़ा सा वार्म लगता है, तो दैट मीन्स उसको fever का डाउट है। ये होता है डाउटफुल fever. करेक्ट fever तभी पता चलता है जब हम उसे thermometer से मेजर करते हैं। तो मेजर करने पर अगर उसका टेम्परेचर 100 डिग्री फ़ारेनहाइट या 37.7 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा आए तो उसे fever है, जिसमें हमें उसे मेडिसिन देने की ज़रूरत होती है। अब क्या मेडिसिन देनी होती है fever में? सेफेस्ट मेडिसिन fever में बच्चों के लिए है paracetamol. अब डोज ऑफ paracetamol के लिए आपको अपने Pediatrician की सलाह लेनी पड़ेगी, या फिर मैंने एक वीडियो भी बनाया था to calculate the dose of paracetamol in children, आप मेरा वो वीडियो देख सकते हैं। paracetamol कितनी देनी है ये उसके वेट के अकॉर्डिंग कैलकुलेट किया जाता है। paracetamol का इफेक्ट कितनी देर में आता है ये डिपेंड करता है टेम्परेचर कितना है बेबी का। अगर उसका बुखार 100 से 101 के बीच में है तो fever 45 मिनट्स तक ठीक होना शुरू हो जाता है। बट अगर उसका fever थोड़ा सा हायर साइड पे है, से 101 से लेकर 103, 104, तो जितना high fever है उतना ज़्यादा टाइम लगता है fever को कम होने में, तो इसमें 2 घंटे भी लग सकते हैं। इसीलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि आप बार-बार बच्चे का टेम्परेचर चेक नहीं कीजिए, हर 10 मिनट में, हर 20 मिनट में उसका टेम्परेचर चेक नहीं कीजिए। इससे आप भी परेशान होंगे और बेबी भी परेशान होगा। उसे दवाई दे दीजिए और आप धीरज रखिए, fever ठीक हो जाएगा। और हाँ, ऐसा नहीं है कि हमने बुखार की दवा एक बार दे दी तो बुखार वापस नहीं आएगा। दवा का असर ख़त्म होने के बाद 4 से 6 घंटे के बाद बुखार वापस भी आ सकता है, जो कि यूजुअली होता है। किसी भी बीमारी में fever 2 से 3 दिन तक आता जाता रह सकता है।
तो इसीलिए इसमें हमें ये पता होना चाहिए कि हम paracetamol की मेडिसिन को चार से छः घंटे के बाद दोबारा दे सकते हैं अगर बेबी का fever दोबारा से हंड्रेड से ऊपर चला गया है। नेक्स्ट है, fever हाई हो तो क्या करें? अगर fever बेबी का 104 से ऊपर जा रहा है तो हमें sponging करनी है। अब जिन्होंने मेरा लास्ट वीडियो देखा है sponging वाला, उन्हें मालूम है कि sponging हमें ठंडे पानी की माथे पे पट्टियाँ करके नहीं करनी होती। कैसे करनी होती है? ल्यूकवार्म वाटर, हल्का गुनगुना पानी लेकर होल बॉडी सरफेस पे स्पॉन्ज करना होता है। नेक्स्ट डाउट आता है antibiotics. क्या हमें fever में antibiotics भी देनी चाहिए? देखिए, बच्चों में fever का मोस्ट ऑफ द टाइम्स कारण होता है viral infection. Antibiotics bacterial infection के अगेंस्ट होती हैं, वायरल इन्फेक्शन के अगेंस्ट नहीं होती हैं। अगर हम वायरल इलनेस में एंटीबायोटिक देंगे तो वो असर ही नहीं करेगी। इसीलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि डॉक्टर की सलाह के बिना सेल्फ मेडिकेशन विद antibiotics आप प्लीज़ मत करिए। इसके अलावा कुछ और भी छोटे-छोटे doubts होते हैं fever में कि हमें बच्चों को fever में क्या खिलाना चाहिए। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि fever में डिहाइड्रेशन के चांसेस, पानी की कमी होने के चांसेस बच्चे में बहुत ज़्यादा होते हैं एडल्ट्स के कंपैरिजन में, तो उसे लिक्विड्स बहुत ज़्यादा पिलाएं fever में। और खाने में हमें घर का फ्रेशली प्रिपेयर्ड मील ही देना है, प्लीज़ बाहर का कुछ नहीं दीजिए। नेक्स्ट डाउट है बच्चों के कपड़े को लेकर कि हमें बच्चों को कितने कपड़े पहनाने चाहिए। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि हमें बच्चे की लेयर्स को बढ़ाना नहीं है, कपड़ों की लेयर्स को fever में कम करना है, क्योंकि अगर हम ज़्यादा ओवर Clothing कर देंगे बच्चों को तो उनका fever कम ही नहीं हो पाएगा। सिमिलरली जैसे बच्चा सो रहा है fever में तो उसको ज़्यादा चीज़ों से नहीं कवर करो, जितनी कम लेयर्स होंगी उतना ज़्यादा जल्दी बेबी ठीक होगा। अब बच्चों में कपड़ों की लेयर्स कितनी होनी चाहिए, इसका एक ये रूल है कि मदर को जितने कपड़ों की ज़रूरत उस समय महसूस हो रही है उससे एक लेयर एक्स्ट्रा आपने बच्चों को पहनाना है। सो, इन सब doubts के साथ मैं ये सेशन आज का ख़त्म करती हूँ। I hope आपको डेफिनेटली कुछ नया सीखने को मिला होगा। Thank you, bye for now.